हे दोस्तों, welcome back to the Chatpat toy T V. मेरा नाम है रयान। आज की वीडियो में मैं एक सुपर rc car की अनबॉक्सिंग और टेस्टिंग करने वाला हूं। इस कार के अंदर हमें ग्रेविटी सेंसर भी देखने को मिलता है और इस कार को हम पूरी तरीके से इस स्टीयरिंग को यूज करके चला भी सकते हैं। जैसे रियल वाले कार्स में स्टीयरिंग होती है ना गाइस, हम लेफ्ट को घुमाएंगे तो कार लेफ्ट को जाती है, राइट को घुमाएंगे तो कार राइट को जाती है। और दोस्तों इस कार के अंदर भी एक ग्रेविटी सेंसर लगा हुआ है। जैसे रियल कार चलती है उसी तरह से हम इस कार को भी चला सकते हैं ये स्टीयरिंग को यूज करके। तो चलो दोस्तों फटाफट से इस बॉक्स को मैं ओपन कर लेता हूँ। काफी ज्यादा बड़ी rc car है, इसका बॉक्स भी आप देख ही रहे होंगे। मेरे कैमरा के फ्रेम में ही प्रॉपर तरीके से नहीं आ रहा है। इस कार को मैंने खरीदा है two thousand six hundred rupees में। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा गाइस, वहां से जाकर आप चाहे तो इस rc car को खरीद भी सकते हो। तो चलो फटाफट से मैं बॉक्स को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ, कार को निकाल लेते हैं यहाँ से। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक क्वेश्चन पूछने वाला हूँ, ये कार का नाम क्या है? अगर आपको ये कार का नाम पता है तो मुझे नीचे कमेंट करके फटाफट से अभी का अभी बता दो गाइस। ओवरऑल कार जो है काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, यहाँ पे आपको इसका साइज़ भी दिखाई दे रहा होगा। तो इसके अंदर से फटाफट से सारी चीज़ें मैं निकाल लेता हूँ दोस्तों। ये रही इसकी रियल वाली स्टीयरिंग। ओ भाई साहब, काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त स्टीयरिंग है। यहाँ से आप इसके गियर्स वगैरह भी चेंज कर सकते हो। तो इसको मैं थोड़ी देर में बता देता हूँ। फटाफट से इसके अंदर की सारी चीज़ें निकाल लेते हैं गाइस अपन। यहाँ पे एक बॉक्स मिला है हमें, इस बॉक्स के अंदर क्या है देख लेते हैं। तो इसके अंदर मिला है हमें एक चार्जर और ये रही इसकी बैटरी। और ये जो बैटरी है सेवन हंड्रेड एम एच की हमें देखने को मिलती है। तो चलो अभी इस rc car की क्वालिटी के बारे में बात कर लेते हैं। जहां तक मेरे को यहाँ पे दिख रहा है गाइस, इसकी क्वालिटी जो है एकदम डिसेंट सी क्वालिटी है, उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, उतनी ज़्यादा ख़राब भी नहीं लग रही है। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी ठीक ठाक सी नज़र आ रही है। कलर भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, काफ़ी ज़्यादा शाइनी सी फिनिशिंग दी है उसके ऊपर। और यहाँ पे इसका कलर रेड एंड ब्लैक में काफ़ी ज़्यादा खतरनाक नज़र आ रहा है। ये जो डोर्स है आप पूरी तरीके से रिमोट से बंद चालू कर सकते हो। और व्हील्स काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश है, मैक व्हील लगे हुए हैं, रबर के व्हील्स दिए हुए हैं और काफ़ी फ्लफी से व्हील्स है। ये एक स्पोर्ट्स कार है तो इस कार को जो है आप ऑफ रोड में बिल्कुल भी नहीं चला सकते हो। अगर चलाओगे तो नीचे वाला जो पार्ट है पूरी तरीके से ख़राब होने के भी चांसेस होते हैं। तो ओवरऑल मेरे को ये जो कार है काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त लगी। पीछे की तरफ से भी देख रहे हो गाइस, बहुत सारे लाइट्स वगैरह दिए हुए हैं, पर ये काम करते हैं कि नहीं मुझे पता नहीं है, चेक करके मैं आपको बताऊंगा। तो सामने भी काफ़ी अच्छे खासे हेडलाइट दिए हुए हैं और देखने में भी ये जो कार है काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश नज़र आ रही है। दोस्तों इसका नाम आप मुझे ज़रूर से बताना नीचे कमेंट में, इस कार का नाम है क्या। ओवरऑल इस कार का डिज़ाइन मस्त लगा मेरे को और अंदर की तरफ काफ़ी अच्छी डिटेलिंग दी गई है। बकेट सीट्स है, स्टीयरिंग भी नज़र आ रही है काफ़ी अच्छी तरीके से।
तो इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ। तो अभी हमारे रिमोट के बारे में बात करते हैं। यह है इसका रिमोट और काफ़ी ज़्यादा वजनदार रिमोट है गाइस ये, और इसका साइज़ भी आपको दिख रहा होगा, काफ़ी अच्छा खासा बड़ा सा साइज़ है इस रिमोट का। तो यहाँ से इस कार को आप स्टॉप कर सकते हो, यहाँ पे हॉर्न दिया हुआ है। से आप इस कार को फॉरवर्ड रिवर्स कर सकते हो, यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ से इसके डोर जो है ओपन क्लोज कर सकते हो और यहाँ पर म्यूजिक चेंज कर सकते हो। इस कार के अंदर म्यूजिक भी चलती है और यहाँ से इस कार को जो है आप स्टॉप कर सकते हो। तो चलो दोस्तों फटाफट से इसके अंदर मैं बैटरी डाल लेता हूँ। यहाँ पे आपको एक छोटा सा डेमो बताऊंगा, फिर बाहर जाकर प्रॉपर तरीके से इस rc car को टेस्ट भी करके बताऊंगा। देखते हैं इसका जो ग्रेविटी सेंसर है सही से काम करता है कि नहीं। दोनों के अंदर बैटरी मैंने इंस्टॉल कर ली है। इस रिमोट के अंदर हमें यहाँ पर दो डबल ए बैटरीज डालनी होती है, बैटरी डाल दिया मैंने। कार के अंदर भी जो बैटरी आती है वो बैटरी डाल दिया मैंने वन आवर तक चार्ज करने के बाद। तो इसको स्टार्ट करते हैं। वाव, ऑन हो चुकी है हमारी कार। तो गाइज इसके अंदर मैंने एक चीज़ नोटिस की है, यहाँ पर इसका एक स्पीकर हमें देखने को मिलता है, इसी के अंदर से साउंड आती है। और एक बार ऑन कर देता हूँ मैं, तो ओके। तो इसकी ग्रेविटी सेंसिंग भी टेस्ट कर लेते हैं हम लोग। वाव, टर्न हो रही है यार सही से, देख रहे हो गाइस सामने का टायर जो है इसका घूम रहा है। मैं जैसे ही स्टीयरिंग घुमा रहा हूँ, जबरदस्त। तो इसके डोर्स वगैरह भी टेस्ट कर लेते हैं। वाव गजब, एकदम जबरदस्त तरीके से सारी चीजें चल रही है इस कार के अंदर। तो चलो दोस्तों बाहर जाकर इस कार को मैं पूरी तरीके से आपको टेस्ट भी करके बताता हूं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इसके डोर्स भी ओपन क्लोज हो रहे हैं और ये जो पीछे वाला पार्ट है ये भी ओपन क्लोज हो रहा है ये बटन दबाने से। वाह भाई मजा आ गया यार। तो चलो दोस्तों अभी चलते हैं बाहर। दोस्तों मैं आ चुका हूं बाहर इस कार को टेस्ट करने के लिए। स्टीयरिंग को मैंने लगा दिया है होल्डर के अंदर। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये जो स्टीयरिंग है काफी स्मूथ तरीके से टर्न हो रही है। कार को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलो अभी चलते हैं आगे। ये लो गाइस, इसको लेफ्ट टर्न करते हैं, काफी अच्छे तरीके से टर्न हो रही है हमारी कार, रिवर्स भी हो रही है और ठीक ठाक सी टर्न हो रही है। यहाँ पे मैंने एक चीज नोटिस की है गाइस, इसकी जो स्टीयरिंग है इसका जायरो सेंसर उतना ज़्यादा स्मूथ है नहीं। यहाँ पे मैं आपको एक और बार टर्न भी करके दिखा देता हूँ गाइस। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मेरे को काफ़ी ज़्यादा टर्न करना पड़ रहा है ये स्टीयरिंग को हमारी कार को टर्न करने के लिए। तो इसकी रेंज भी जो है आपको तकरीबन बीस से तीस मीटर्स तक मिल जाएंगी, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर हमें सत्ताईस मेगाहर्ट्ज़ का रिमोट देखने को मिलता है। अगर दो पॉइंट चार गीगाहर्ट्ज़ का रिमोट होता तो यार मज़ा ही आ जाता। रिमोट की रेंज जो है थोड़ी सी कम लगी मुझे। तो चलो दोस्तों अभी इसको मैं दौड़ा के बताता हूँ इस रोड के ऊपर, देखते हैं हमारी कार जो है कितने स्पीड तरीके से चल सकती है।
तो गाइस यहाँ पे अभी जो कार है तकरीबन पंद्रह से बीस किलोमीटर की स्पीड में चल रही है। और यहाँ पर जो है गाइस झमाझम बारिश भी होना चालू हो चुकी है। और कार का लुक तो आप यहाँ पे देख रहे हो गाइस, काफ़ी कमाल का लुक देखने को मिलता है हमें इस कार का। एकदम आसम, एकदम खतरनाक सी स्पोर्ट्स कार है दोस्तों ये। दोस्तों इस कार का नाम अगर आपको पता है तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बता देना। दोस्तों इतनी ज़्यादा बारिश में भी मैं यहाँ पे ये कार आपको चला के दिखा रहा हूँ यार, इसी बात पर एक लाइक ज़रूर से कर देना। ये जो हमारी आरसी कार है सामने की तरफ से इस तरह की दिखाई देती है। इसके अंदर काफ़ी अच्छे हेडलाइट्स भी दिए हुए दोस्तों इन लोगों ने। और जब हम ये आरसी कार को रिवर्स करते हैं तो पीछे काफ़ी अच्छे टेल लाइट भी दी गई है इस आरसी कार के अंदर। तो यहाँ पे मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ इस आरसी कार को फुल स्पीड में चलाने के लिए। अभी यहाँ पर बहुत ज़्यादा बरसात भी होने लगी है यार, हमारी आरसी कार भी जो है पूरी तरीके से गीली हो चुकी है। तो देखते हैं इसकी टॉप स्पीड जो है कितनी बढ़ पाती है। तो उसकी स्पीड जो है गाइस मेरे को ज़्यादा लग नहीं रही है, क्योंकि यहाँ पर इसकी जो मोटर है थोड़ी सी छोटी हमें देखने को मिल रही है। तो फुल टोटल दे दिया गया इस मैंने रिमोट के अंदर। इसकी स्पीड जो है तकरीबन बीस किलोमीटर पर आवर हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। तो ओवरऑल गाइस कार काफ़ी अच्छी लगी मेरे को। अगर आप ये कार खरीदना चाहते हो तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से जाकर चाहे तो आप इस आरसी कार को खरीद भी सकते हो। और थोड़ी देर चला के देखते हैं गाइस इस आरसी कार को। बारिश में भी काफ़ी अच्छी तरीके से ये हमारी आरसी कार चल रही है। तो ओवरऑल दोस्तों इसका साइज़ मैं आपको बताऊं तो इसका साइज़ जो है काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। नॉर्मल जो आरसी कार्स होती है उनके मुकाबले में इसका साइज़ जो है दोगुना है, यानी कि दो गुनी बड़ी है ये आरसी कार। इसका रिमोट भी हमें काफ़ी ज़्यादा बड़ा देखने को मिलता है और ठीक ठाक सी टर्न हो जाती है। यहाँ पे आपको मैं एक और बार बता रहा हूँ ये आरसी कार को किस तरह से टर्न करना है। दोस्तों आपको आरसी कार कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बता देना। तो चलो दोस्तों अभी मैं दे देता हूँ शाउट आउट। दोस्तों आज मैं दूंगा दस लोगों को शाउट आउट। तो यहाँ पे सबसे पहला नाम आ जाता है सुदर्शन दानी, अब्दुल रहमान, सोमेश, गौरीश रॉय, सुफियान खान, वात्सल्य, चिरंजीव मंडल, संपा मजुमदार, ऋषिधर, बुशरा चौहान। Thank you दोस्तों इतने अच्छे कमेंट्स करने के लिए। अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजिए लाइक, नीचे कर दीजिए कमेंट। कमेंट करने के बाद आपका नाम भी जरूर से टाइप कर देना दोस्तों, ताकि मैं आपको ही शाउट आउट दे सकूं। नेक्स्ट वाली वीडियो में भी मैं दस लोगों का नाम सेलेक्ट करूंगा जो भी यहाँ पे अच्छे से कमेंट करेंगे और इस वीडियो पर लाइक करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं पे होती है एंड। मिलता हूँ आपसे मैं नेक्स्ट वाली वीडियो में और इसी तरह कुछ धमाकेदार आरसी टॉयज के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।